नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपकी अपनी Life Designer Acharaya Jeetu Singh. मंगल जब बदलते हैं राशि तो बहुत कुछ हिला देते हैं, यानी आपकी ज़िंदगी में कुछ उथल-पुथल भी पैदा कर सकते हैं, आपकी ज़िंदगी में नई बुलंदियों तक भी आपको पहुंचा सकते हैं। मंगल ब्लड के कारक कहे जाते हैं, मंगल आपके तेज होने के कारक कहे जाते हैं, तेज ग्रह है, लेकिन साथ के साथ आपकी जिंदगी में मंगल ही मंगल करने के कारक भी कहे जाते हैं। भाई आपको क्या देने वाले हैं, जाते जाते मंगल क्या करने वाले हैं? 2020 में मंगल की जो भूमिका थी क्या बहुत सही थी या खतरनाक थी? लेकिन 2021 में ये भूमिका बहुत अच्छी होने वाली है। 2021 लगते ही मंगल रुचक राजयोग बनाते हुए आ रहा है और ऐसे में राशि परिवर्तन 2000 दिसंबर 20 की बात करते हैं तो 24 दिसंबर का जो ये दिन है ये बड़े परिवर्तन का दिन है आपकी जिंदगी में। आपने अपने राशियों की तरफ खास करके ध्यान रखना है, आपने अपने जीवन की तरफ खास करके ध्यान रखना है। क्या-क्या देना है मंगल ने आपको, बस ये जानना आपके जीवन में आपके लिए बेहद जरूरी है। राशि परिवर्तन की जब हम बात करते हैं तो 24 दिसंबर को 2020 24 दिसंबर दस बजकर के अठारह मिनट सुबह मंगल राशि परिवर्तन कर जाएंगे, यानी मेष राशि में चले जाएंगे, जहां ये रुचक राजयोग बनाने जा रहे हैं। फिर आती है बात कि कब तक रहेंगे ये जो योग जो है, ये बेनिफिट जो है आपको कब तक मिल सकता है। भाई जनवरी का जो नया साल पहला महीना ये तो आपको फायदा ही देगा, ये फरवरी तक रहने वाले हैं। 22 फरवरी को 2021 में सुबह चार बजकर के पैंतीस मिनट, यानी 2021 22 फरवरी का दिन सुबह चार बजकर के पैंतीस मिनट तक यही रहने वाले हैं। तो ये दो महीने तो बड़े सॉलिड आपकी जिंदगी में रहने वाले हैं। आपने बहुत कुछ पाना है तो पा सकते हैं, अब आपने खोने का ही सोच लिया है तो खो भी सकते हैं। भाई मंगल जो है वो आपको देने के लिए कुछ ना कुछ आ रहे हैं और ये स्वराशि का मेष राशि का मंगल बहुत स्ट्रांग मंगल होता है। जिनकी राशि मेष है, जिनकी राशि वृश्चिक है, उन्हें तो बहुत फायदा देने वाले हैं और जो इनकी मित्र राशियां हैं उन्हें भी बहुत फायदा होने वाला है। अब बात करते हैं कि जब ये उदय में गोचर करते हैं तो ये और ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं और ज़्यादा पावरफुल और ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं। मेष राशि की बात कर लेते हैं सबसे पहले तो मेष राशि वालों को क्या मिलने वाला है? रुचक योग जो है ये आपकी राशि में बन रहा है, तो आपके लिए तो बल्ले बल्ले के संकेत, यानी एक तो कॉन्फिडेंस बढ़ाएंगे, आते ही उन्होंने कॉन्फिडेंस बढ़ा देना आपका, बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस होना। जो अभी तक डिमोरलाइज हो रहे थे ना, अब नहीं होने वाले आप, अब आप आगे निकलने का सोचेंगे। और दूसरी बात, आपके फैसले अच्छे होंगे, लीडिंग आपकी पर्सनैलिटी रहेगी, यानी जो भी चीज़ें करेंगे एक लीडर की तरह आप आगे बढ़ाते जाएंगे और आपके जो फैसले हैं वो सही साबित भी होंगे। थोड़ा सा अपने फैमिली लाइफ को लेकर के, अपनी निजी ज़िंदगी को लेकर के थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। पति पत्नी में थोड़ा सा मनमुटाव के इंडिकेशन दे रहा है। वृष राशि की बात कर लेते हैं तो आपकी राशि से तो बारहवें भाव में मंगल का गोचर है, योग तो बन रहा है, लेकिन बारहवें भाव का जो योग ये एक तरफ आपको बेनिफिट देगा, दूसरी तरफ आपको नुकसान दे सकता है, आपके हेल्थ इश्यूज क्रिएट कर सकता है, आपको हेल्थ की ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे में आप अटेंटिव रहिएगा, चौकन्ने रहिएगा, डॉक्टरों की सलाह ज़रूर लेते रहिएगा और साथ के साथ आपके लिए विदेश के कारक भी बन जाएंगे। तो विदेश के लिए तो आपके लिए सही रास्ता खोल रहे हैं, विदेश की अपॉर्चुनिटीज़ तो खोल रहे हैं, लेकिन हेल्थ को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। हाँ, अगर किसी भी तरीके की कोई डील करने जा रहे हैं तो अपने गुस्से को थोड़ा कंट्रोल रख करके डील कीजिएगा। कई बार हम लोग बड़े उत्तेजित हो करके, उत्साहित हो करके कोई डील कर देते हैं, सोचते नहीं है, बट सोचिएगा ज़रूर। अगर सोच करके डील करेंगे तो फ़ायदा दे देगा, उत्तेजित हो करके डील करेंगे तो परेशानी कर देगा। तो आपने सामंजस्य जो है, तालमेल जो है, वो आपने पढ़ाई, खास करके education की तरफ, खास करके आपको नॉलेज की तरफ ये रखना है और साथ के साथ अपने धैर्य को, शांति को भी बनाए रखना है। गुस्से के कारक तो होते हैं, तो गुस्सा नाक पर ना चढ़ा करके रखिएगा, थोड़ा उतारने का कोशिश कीजिएगा। कई बार फायदा होता है आपका जब गुस्सा छोड़ देते हैं तो अच्छाई और अचीवमेंट्स पास में आती हैं। मिथुन राशि की बात कर लेते हैं तो एकादश भाव में मंगल का गोचर आपके लिए धन की बढ़ोतरी, आपके लिए मनी इन्हेंसमेंट की तरफ आपके इशारे दे रहे हैं। लेकिन आप थोड़े से अपने भाई बहनों के साथ रिश्तों में तनाव ना आने दीजिए। वहाँ एक छोटी सी कड़ी आप बता रहे हैं। कई बार हमारे पास बहुत सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन हम वो सारी उत्तेजना जो है वो घर में ही दिखाना शुरू कर देते हैं। भाई बाहर वाले तो सुनते नहीं है, बाहर वाले नहीं सुनते, सोचते चले घर में ही अपना दबदबा बना करके देख लेते हैं। तो ये नहीं चलेगा। आपने ना बाहर दबदबा बनाना है ना घर में बनाना है, रिश्ते खराब हो सकते हैं, अदरवाइज ये धन का फायदा आपको देख सकता है। दूसरी बात करते हैं कि जितने भी यंगस्टर्स हैं, खास करके अगर आप कोई बड़ा कंपटीशन लड़ने का प्लान कर रहे हैं, आपको लगता है कि बड़े कॉम्पिटिशन्स की तैयारी कर रहे हैं, तो आप बेझिझक कंपटीशन की तैयारी कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा डिस्ट्रैक्शन भी दे सकता है ये मंगल, बट डिस्ट्रैक्शन छोड़ेंगे तो आपका कंसंट्रेशन बड़ा सॉलिड और बड़ा स्ट्रांग हो जाएगा और आप बहुत जल्दी अचीवमेंट हासिल कर लेंगे। कर्क राशि की बात कर लें तो आपकी राशि से दशम भाव में मंगल का ये गोचर आपके लिए तो अच्छे अच्छे राजयोग के साथ साथ आप सबसे बड़ी बात है कि रुचक राजयोग है। रुचक राजयोग के साथ साथ आपके लिए काम की बढ़ोतरी कर रहा है, नया business की बढ़ोतरी कर रहा है। नया business खोलना चाहते हैं तो खोल लीजिए, ये समय अच्छा है। अपनों की सलाह लेकर के खोल लीजिए। इनफैक्ट इस समय तो आपको सारे ही आपको सहायता कर देंगे, सारे आपके पक्ष में आकर के खड़े होंगे, तो आप business आराम से खोल लीजिए। अगर प्लानिंग है तो उसे हाथ से ना निकलने दीजिएगा, बड़ी जल्दी आपको फ़ायदा होने वाला है। रिजल्ट तो आएंगे, अगर आप पढ़ाई करते हैं तो रिजल्ट आएंगे, पढ़ाई नहीं करते हैं तो कैसे रिजल्ट आएंगे। तो पढ़ाई की तरफ स्टूडेंट्स खास करके ध्यान दीजिएगा। आप बहुत जल्दी जो है नेगेटिविटी अपने ऊपर एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो नेगेटिविटी को छोड़ेंगे तो पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ेंगे और अपनी ज़िंदगी में तरक्की की तरफ भी बढ़ेंगे। फोकस करने का प्रयास कीजिएगा। सिंह राशि की बात कर ले तो कर्क राशि वालों को तो आपने जान लिया, अब सिंह राशि की बात कर ले तो सिंह राशि वालों के लिए मेहनत के थोड़े से ढीले रिजल्ट दिखा रहा है, यानी मेहनत तो करेंगे लेकिन रिजल्ट उतने अच्छे नहीं मिल पा रहे हैं। पर जब आप बार बार किसी चीज़ को प्रयास करते हैं पाने का तो वहाँ आप अटेंटिव हो जाते हैं, अटेंटिव हो जाते हैं तो वहाँ आपकी कंसंट्रेशन बढ़ जाती है किसी भी मिशन को अचीव करने की। तो बस आपने अपनी कंसंट्रेशन बढ़ा करके रखनी है, अपनी हिम्मत नहीं छोड़नी है। थोड़ा से उथल पुथल दिखा रहा है लेकिन कुल मिलाकर के सिचुएशन कंट्रोल में कर लेगा। एक चीज़ का खास करके आपने ध्यान देना है कि आ, खास करके स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स को आप परेशान कर सकता है ये। तो ऐसे में कई बार हम लोग बहुत लाइट हो जाते हैं अपनी पढ़ाई को लेकर के, अपने कंपटीशन को, नहीं जी हम तो कर लेंगे, ये तो पास हो जाएगा, नंबर तो मेरे इतने ही आने। तो ये वाला जो कॉन्फिडेंस है आपको कहीं ना कहीं गड्ढे की तरफ लेकर के जा सकता है। तो ऐसा ना करें कि ओवर कॉन्फिडेंस को हवा ना दें, कॉन्फिडेंस को हवा दें ताकि आपके रिजल्ट अच्छे आ सके और मेहनत आपकी सफल हो सके। वैवाहिक संबंध अगर के आ, कोई डिस्प्यूट चल रहा है तो उसे कोशिश कीजिएगा किसी थर्ड पार्टी को बीच में डाल करके जल्दी से जल्दी पैचअप करने की, वरना ये डिस्प्यूट बड़ा लंबा खींच सकता है। तो ये गुंजाइश संभलती हुई नहीं दिख रही है। कन्या राशि की बात कर लेते हैं तो अष्टम भाव में मंगल का गोचर आपके लिए तो धन को संभालने की ज़रूरत है, अपनी सेहत को संभालने की ज़रूरत है। अचानक घटनाओं के घेरे में आ सकते हैं, बेवजह की अड़चने आ सकती हैं, परिश्रम ज़्यादा करना पड़ सकता है। भाई आपको तो सब कुछ बता दिया हमने, तो आपको ये दो महीने बड़े सावधान भी रहने की ज़रूरत है, लेकिन आपके उत्साह को बना करके रखेगा। ये पता नहीं कहाँ से आपको एक एनर्जी दे देगा, कहाँ से आपके अंदर दिमाग के अंदर एक ऐसी पावर दे देगा कि चीज़ों को आप बैलेंस करने का प्रयास कीजिएगा। हाँ, एक चीज़ का खास करके ध्यान रखिएगा कि काले वस्त्रों का प्रयोग आप दो महीने बिल्कुल भी ना कीजिएगा। जितना हरे रंग का प्रयोग करेंगे उतना ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, आपका माइंड वर्क करेगा और आपको सही मिशन की तरफ लेकर के जाएगा। तुला राशि की बात कर लेते हैं तो सप्तम भाव में ये रोचक योग बन रहा है, यानी ये जो योग बन रहा है ये आपके सेवेंथ भाव में बन रहा है। आपकी बढ़ोतरी, आपकी स्ट्रेंथ, आपके काम बनेंगे, लेकिन पारिवारिक लाइफ में ओवर कॉन्फिडेंस पैदा कर देगा। कोई बात नहीं, घर के हैं, संभाल लेंगे हम, कुछ नहीं होता, बाहर का काम कर लेते हैं। तो ये बाहर का काम जो करते रहते कहीं ऐसा ना बाहर ही रह जाए आप, अंदर घुसने ना दिया जाए आपको। तो ये ध्यान रखिएगा, अपने लाइफ पार्टनर के साथ आपने बैलेंस ज़रूर बनाना है, वरना बाहर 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 ही हो जाएंगे तो शाम को घर भी नहीं आ पाएंगे, तो लड़ाई झगड़े इतने बढ़ जाएंगे। तो ये ध्यान रखना है, अपने रिश्तों में कड़वाहट नहीं आने देनी है, अपने विवाह संबंधी रिश्तों की तरफ ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो आपका स्वभाव बनता जा रहा है ना कि हम अपना घर संभाल लेंगे बाद में, बाद में नहीं, साथ के साथ संभालिए, ताकि रिश्ते भी बने रहें, अच्छे रहें और साथ के साथ आप बाहर भी काम अच्छे से कर पाएँ। गुस्से पर थोड़ा सा आपको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। वृश्चिक राशि की बात कर लेता तो छठे भाव में मंगल का गोचर आपके खर्च को सीधा सीधा बढ़ा देगा, आपके कॉम्पिटिटर्स पैदा कर देगा। तो कॉम्पिटिटर से बचने का क्या तरीका होता है? इग्नोरेंस, इग्नोर कर दीजिए उनकी, उनकी तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे तो आप अपने काम नहीं कर पाएंगे। कॉम्पिटिटर्स का काम क्या होता है कि आपको डिस्ट्रैक्ट करना, आपके माइंड से आपको दूर करना। जब माइंड से ही दूर हो गए तो आपके सारे मिशन तो फेल हो गए। तो इसीलिए कॉम्पिटिटर्स को अपने काम करने दीजिए, आपने अपने काम नहीं छोड़ने हैं, आपने अपने काम की तरफ रुझान बना करके रखना है, ध्यान, ध्यान देना है। और ख़ास करके जो बेवजह की एक विवाद की आदत होती है उसे छोड़ दीजिए। किसी की बात अपने सर पे लेकर के लड़ना शुरू कर देते हैं, झगड़ा शुरू कर देते हैं, तनाव शुरू कर देते हैं। तो ये चीज़ें आप दूसरों की झगड़े दूसरों तक ही रहने दीजिए, दूसरों के झगड़ों में ना कूदिए और ना ही अपने झगड़ों में किसी को कूदने दीजिएगा। तो ये ध्यान रखिएगा, इस चीज़ का खास करके आपने ध्यान रखना है। कुल मिला करके आपका ये दो महीने बहुत अच्छे रह सकते हैं। धनु राशि की बात कर लेते हैं तो धनु राशि वालों, पंचम भाव में मंगल का गोचर आपके वैवाहिक संबंधों में तो दिक्कत करेगा, आपके फ्रेंड सर्कल में बड़ी दिक्कत कर सकता है। बेवजह के डिस्प्यूट्स आपके फ्रेंड सर्कल की वजह से बन जाएंगे और वो जो डिस्प्यूट बनेंगे वो कहीं ना कहीं आपके इफ़ेक्ट करेंगे आपके धन को, आपके वर्क को, आपकी पर्सनल ज़िंदगी को और आपकी लग्जरीज़ को। तो ये इफ़ेक्ट आपका टूवर्ड्स होता हुआ आएगा फ्रेंड सर्कल की तरफ से। तो क्यों ना हम फ्रेंड सर्कल को उस समय शांत रखें, या तो दूर रखें या दूरी बना ले, थोड़ा समय निकाल लें, उसके बाद वो सारे डाउट्स जो है वो आपके क्लियर हो सकते हैं। लेकिन कठिनाइयाँ थोड़ी थोड़ी दिख रही हैं, बट कठिनाइयों के साथ आपको सफलता भी दिख रही है। तो आप अपने मिशन की तरफ ध्यान दीजिए, अपने काम की तरफ ध्यान दीजिए, थोड़ी देर के लिए फ्रेंड सर्कल को पीछे कर दीजिए, बाकी चीज़ें आप ज़िंदगी की प्रायोरिटीज़ को आगे कर लीजिए। मकर राशि की बात कर लेते हैं तो चतुर्थ भाव में यानी फोर्थ हाउस में मंगल का गोचर आपके लिए जो ये राजयोग, रोचक राजयोग बना रहा है, ये आपके लिए फ़ायदा दे रहा है। बड़ी गाड़ी, बड़ा मकान, पैसे, लग्जरीज, ऐशो आराम सब कुछ दे सकता है, लेकिन आपकी बुद्धि के बेस पर। अगर आप अपना दिमाग तेज रखेंगे, अपनी इंद्रियां दिमाग की पूरी खोल करके रखेंगे, निगाहें खोल करके रखेंगे, तो यकीन मानिए अचीवमेंट्स एक के बाद एक आपके पास आना शुरू हो जाएंगे और उन अचीवमेंट्स को आप अवेल कर लीजिएगा। प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, नई प्रॉपर्टी का अगर कोई रुझान है तो ये आपके लिए इस समय फायदे के योग बता रहा है। कुंभ राशि की बात कर लेते हैं तो तृतीय भाव में मंगल का गोचर आपकी मेहनत रंग ला जाएगी, यानी जो बनना चाहते हैं बन लीजिए, थोड़ी मेहनत में बड़ा फायदा, बम्पर प्राइज जैसे कहते हैं ना हम लोग, अरे हमें हमारी ज़िंदगी में तो बम्पर प्राइज हमें मिलता ही नहीं, मिल जाएगा आपको बम्पर प्राइज। सिर्फ और सिर्फ आपको थोड़ा अटेंटिव रहने की ज़रूरत है, अचीवमेंट आते ही पकड़ लेने की ज़रूरत है, क्योंकि क्या होता है कि हम समय जब टल जाता है, समय निकल जाता है, फिर भागते हैं इस काम के पीछे, तो वो काम आप नहीं करना है। काम आता है, सत्ता आती है, आपके लिए फ़ायदे आते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ भी आती हैं, लेकिन अचीव कौन करेगा, अवेल कौन करेगा, वो तो आपको करना है। जब अचीवमेंट आए तो उसे छोड़िएगा नहीं। मेडिकल सेक्टर में अगर आप हैं तो आपके लिए बड़ा फ़ायदे के योग बता रहे हैं, और पुलिसकर्मी, खास करके हमारी सेना, ये सबके लिए बहुत अच्छे फ़ायदे के योग बता रहे हैं। इंजीनियर सेक्टर बहुत अच्छा हो सकता है, न्यू न्यू डेवलपमेंट्स हमारी बहुत ज़्यादा हो सकती हैं, तो आपको खास करके अगर इन सेक्टर से आप जुड़े हुए हैं तो आपके लिए बहुत फ़ायदे के योग देने वाला है। आखिरी राशि मीन राशि की बात कर लेते हैं तो द्वितीय भाव में मंगल जो है आपके भाग्य में चार चांद लगा सकता है, लेकिन बिस्तर पर बैठ करके नहीं कि सो रहे हैं, 12 बजे तक सो रहे हैं, दिन में भी सो रहे हैं, शाम को भी जल्दी सो रहे हैं, तो नहीं ये कुछ भी करने वाला। लेकिन अगर आप एकदम चौकन्ने हो जाएं, एकदम अपना पूरा फोकस अपनी ज़िंदगी पर लगा दें, तो यकीन मानिए ये 2 महीने आप इतना अच्छा काम कर सकते हैं जो आपको कई साल तक फ़ायदा दे सकता है। लेकिन अगर आप पढ़ाई में हैं तो पढ़ाई में भी अगर थोड़ी सी चूक करेंगे तो बहुत पीछे जाने के चांसेस हैं, उसमें बिल्कुल चूक मत कीजिएगा। इसका मतलब यह है कि अटेंटिव रहना है, वरना आपकी ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। जितने अटेंटिव रहेंगे उतनी जल्दी बहुत कुछ पा जाएंगे आप। तो कुल मिलाकर के मंगल ही मंगल अगर चाहते हैं आप अपने जीवन में, उसके लिए थोड़ा सा अटेंटिव रहने की ज़रूरत है, क्योंकि मंगल तो वैसे भी बड़ा तेज़ ग्रह है, बहुत जल्दी रिजल्ट देता है, लेकिन बहुत जल्दी गुस्सा भी दे देता है, और गुस्सा करके आप अपने चुपचाप एक साइड पे बैठ भी सकते हैं, तो एक साइड नहीं बैठना है, गुस्से को छोड़ना है, एक साइड नहीं बैठना है, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के रास्ते खुद बनाने हैं और चल पड़ना है उन रास्तों की तरफ, ताकि आप जल्द से जल्द अपनी अचीवमेंट, बुलंदियां, अपने मिशन तक पहुंच सके। तो देखा आपने 2021 कितना मंगल मंगल कर सकते हैं आप अपने जीवन में।
खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पॉजिटिव रहिए। पॉजिटिव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए और ये वीडियो सब तक शेयर कीजिएगा। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।